How to deposit money in JazzCash account from debit card. Guys jazzcash की इस वीडियो में बात करते हैं कि आप अपने jazz cash account में अपने debit card से कैसे पैसे डिपॉजिट कर सकते हैं। सपोज अगर आप अपने debit card से पैसे सेंड करना चाहते हैं अपने jazz cash account में, तो आप कैसे सेंड कर सकते हैं। तो चलो गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। गाइस सबसे पहले आपने jazz cash एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन कर लेने के बाद आपने सिंपली अपने अकाउंट को लॉगिन करना है। लॉगिन कर देने के बाद गाइस आपने यहाँ पर ऐड मनी के ऊपर टैप कर लेना है। ये जो ऑप्शन है ऐड मनी का, आपने इसके ऊपर टैप करना है। And as you can see guys कि यहाँ पर ऐड मनी के अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर गाइस ऐड मनी के अंदर आपने डिपॉजिट वाया debit card के ऊपर आपने टैप करना है। इसके ऊपर आप जैसे ही टैप करोगे गाइस आपके पास ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा। And as you can see guys कि यहाँ पर लिखा है सेलेक्ट टॉप अप अमाउंट। तो यहाँ पर गाइस आपने सबसे पहले टॉप अप अमाउंट को सेलेक्ट करना है, जितना अमाउंट आप सेंड करना चाहते हैं अपने jazz cash account के ऊपर अपने बैंक debit card से। तो यहाँ पर गाइस ये लिमिट जो है ये मिनिमम हंड्रेड रुपीज़ है। तो आप हंड्रेड रुपीज़ से लेके मैक्सिमम जो है वो थ्री थाउजेंड एंड फाइव हंड्रेड है। तो आपके पास ये लिमिट है हंड्रेड से लेके तीन हज़ार पाँच सौ तक, मतलब आप इतने पैसे सेंड कर सकते हैं अपने debit card से। तो मैं यहाँ पर गाइस एक अमाउंट सेलेक्ट कर देता हूँ थ्री थाउजेंड एंड फाइव हंड्रेड। तो आपने भी इस तरह अमाउंट सेलेक्ट करना है गाइस। सेलेक्ट कर लेने के बाद आपने सेलेक्ट कार्ड के ऊपर आपने क्लिक करना है, मतलब आपने अपने कार्ड को सेलेक्ट करना है, आपने अपने कार्ड के बारे में इंफॉर्मेशन देनी है। और यहाँ पर guys as you can see कि मैं ऑलरेडी अपना वीज़ा कार्ड ऐड कर चुका हूँ। तो आपने क्या करना है गाइस, आपने सबसे पहले अपना debit card ऐड करना है। तो आपने ऐड न्यू कार्ड के ऊपर क्लिक करना है। ऐड न्यू कार्ड के ऊपर क्लिक कर लेने के बाद गाइस आप यहाँ पर प्लीज़ एंटर कार्ड डिटेल्स, तो यहाँ पर गाइस आपने अपने कार्ड डिटेल्स को प्रोवाइड करना है। तो यहाँ पर आपने सबसे पहले अपना कार्ड नंबर डालना है, उसके बाद आपने यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपने यहाँ पर सी वी वी के अंदर अपने कार्ड का सिक्योरिटी कोड डालना है और उसके बाद आपने अपने कार्ड का एक्सपायरी डेट जो है उसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट कर लेने के बाद गाइस आपने क्या करना है, आपने यहाँ पर पे के ऊपर आपने टैप करना है। जैसे ही आप पे के ऊपर टैप कर दोगे गाइस आपकी ट्रांजैक्शन जो है वो प्रोसेस हो जाएगी और आपके मोबाइल नंबर के ऊपर गाइस एक ओटीपी कोड आएगा, तो आपने वो ओटीपी कोड डालना होगा। As you can see guys के यहाँ पर आ चुका है ईमेल टेक्स्ट। तो यहाँ पर मैं टेक्स्ट मैंने सेलेक्ट कर दिया कि मैं टेक्स्ट के थ्रू वेरीफाई करना चाहता हूँ अपने अकाउंट को। तो अभी मेरे मोबाइल नंबर के ऊपर एक ओटीपी कोड आएगा। एंड that's it guys, मैं ओटीपी कोड रिसीव कर चुका हूँ। तो मैं अपना ओटीपी कोड यहाँ पर एंटर कर देता हूँ।
And OTP code डालने के बाद गाइस मैं यहाँ पर सिंपली सबमिट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैंने सबमिट के ऊपर क्लिक कर दिया guys that's it. And as you can see guys कि यहाँ पर मेरे jazzcash account के अंदर बैलेंस आ चुका है जो मैंने अपने debit card से सेंड किया है। So guys this is how you can deposit money in your JazzCash account from your debit card. आप इसी तरह अपने debit card से अपने jazzcash account पर ट्रांसफ़र कर सकते हो। गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर इस चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए take care and good bye.